हाँ जी, गुड मॉर्निंग, कैसे हैं आप सब? आज बहुत टाइम के बाद फिर से अपडेट, क्योंकि थोड़ा बिज़ी थे तो इसलिए अब टाइम से हम भी नहीं अपडेट कर पा रहे थे, क्योंकि काफ़ी जो तो कॉल करके या जो व्हाट्सएप पे मैसेज करके पूछ रहे थे तो उनको तो हमने रिप्लाई भी मैक्सिमम कर दिए थे, क्योंकि मेन जो टॉपिक था वो था आपका पेटल फॉल स्प्रे के बारे में, क्योंकि पेटल फॉल जहाँ हो चुका है, ठीक है, लोअर एलिवेशन है या मिडल है या जहाँ भी आपका हो चुका है उनके लिए है। जब आपका एटी दो तीन परसेंट आपका फूल रहेगा, ठीक है, तो तब भी आपने उससे उसी टाइम आपने पेटल फॉल की स्प्रे कर लेनी है, ठीक है। जब आपका कहीं दिखा एक दो फूल तो आपका रहता ही है, क्योंकि आपका है कि टाइमली आपका पेटल फॉल स्प्रे आपकी हो जानी चाहिए, ख़ासतौर पे लोअर एलिवेशन जहाँ पर आपको कई तरह की बीमारियाँ आपको एक्टिवेट होती है। तो इस बार फ्रूट का उतना कुछ कह नहीं सकते, ठीक है, इतनी अच्छी क्रॉप तो नहीं है, बट ये है कि मिडल है, पर उस हिसाब से अच्छा है कि अगर आपका एक अच्छी क्वालिटी फ्रूट आपने बनाना है तो अच्छा चांस है। मेरा खुद का सिचुएशन अगर आप देखोगे लोअर में तो चलो मेरा हो चुका है, जो भी रूट स्टॉक जहाँ पे था वहाँ से दोबारा हम लाइव जाएँगे, बट अभी जो मैं हूँ अपने सीडलिंग ब्लॉक में, जो कि लोअर एलिवेशन ही है, वो 42 है, ये 5000 फीट पे मैं अभी हूँ। तो सीडलिंग पे भी फ्रूट में थोड़ा स्पर वगैरह में सॉरी बहुत दिक्कत आई है, ठीक है, आपको पता है कि मैक्सिमम आपके भी आई है जहाँ तक हमारी बात हो रही है सबसे। तो वो क्लाइमेट की वजह से, टेम्परेचर की वजह से, जैसे पीछे कंटिन्यूसली बारिश रही तो उस वजह से डिले हो गया। तो अगर मैं भी आपको सिचुएशन दिखाऊंगा ना तो आप यहाँ पर देखोगे सिचुएशन अगर देख रहे हो सीडलिंग पे अभी मेरी फुल ब्लूम अभी भी नहीं चला है, ठीक है। मेरा ये मान के चलिए थर्टी परसेंट मेरा अभी पिंक स्टेज पे है, ठीक है, और सेकंड का आप देखोगे तो अभी स्टेज पे है, ठीक है। और कुछ प्लांट में तो चलो आगे पीछे चला रहता है, दस उन्नीस का फ़र्क रहता है, लेकिन मैक्सिमम में आपको ऐसे ही दिखेगा। और मेरा भी बाकी का ब्लूम अभी खड़ा पड़ा है, ठीक है। पहले ही हमें हिट करा था बारिश ने, ठीक है, उस टाइम भी हमने जो भी हमने प्रिकॉशन दी करा या हमने न्यूट्रिशन हमने दिया, ठीक है, वो थोड़ा दे पाए, वो अपटेक प्रॉपरली हुआ नहीं हुआ अलग चीज़ है। फिर पीजीआर ने भी हेल्प करी है, पीजीआर की हेल्प भी हमने ली, ठीक है, तो उसके भी हमने स्पेल डोज में हमने देते रहे, तो उस वजह से हम फर्स्ट का कुछ एक हद तक ब्लूम बचा पाए थे। तो सेकंड का तो चलो ये तो चलो सेकंड का यहाँ पर इतना है, पर कुछ में सेकंड का भी पेटल फॉल हो चुका है। तो सेकंड का वहाँ पर कंटिन्यूसली जैसे रेन रही तो पॉलिनेशन भी हमारा थोड़ा सा वीक हो गया था इस बार, तो उस वजह से वहाँ भी उतना नहीं बचा पाए। पर फिर भी ओवरऑल जितना भी हमारे बचा, अगर आप देखोगे तो ये मैं सीडलिंग ब्लॉक में हूँ, ठीक है, ये बैंडिंग वाला है, आपको पता है, सुपर चीप है सारा। तो इसमें आप देखोगे कई जगह फ्रूट सेट जो दिख रहा है आपको शुरू का जो हो चुका है टाइमली, जो फ्रूट आ गया था, सेटिंग हो गई थी टाइमली, तो वो तो अच्छा फ्रूट बन भी गया है। आप यहाँ देखोगे काफ़ी अच्छा फ्रूट वो बन भी रहा है, ठीक है, ये आप देखोगे यहाँ पे, ठीक है। तो और बाकी आपको ब्लूम भी अभी दिख ही रहा है, तो स्लो मोशन है, लेकिन जैसे भी मौसम लग रहा है कि आगे फिर से बारिशें होनी है, तो फिर शायद मुझे लग रहा है कि थर्ड का ब्लूम फिर से हिट होगा, ज़रूर होगा। तो अगर आप भी थोड़ी सी हेल्प अगर आप पीजीआर वगैरह की आप ले रहे हो तो उनको भी आपने स्पेल डोज में आपने डालना है, ठीक है। कुछ में तो कंप्लीट भी मैक्सिमम देखिए आप अगर इसी प्लांट को अगर आप देखोगे, ठीक है, छोटा सा प्लांट है, सीडलिंग प्लांट है, तो अगर आप इसी प्लांट को देखोगे तो ऐसा नहीं है कि अब यहाँ से मैं अगर चलूँ, यहाँ से आपको सेटिंग होते हुए दिखेगी यहाँ से, ठीक है, यहाँ भी आपको दिख रहा होगा।
और एक चीज़ याद रखना है, भले ही आपके पास कम ब्लूम है या कम वो है, लेकिन फिर भी आपने क्या करना है, जहाँ पर आपके पास जैसे तीन है, आपके चार है तो आपने दो दो आपने रखना है, एक एक दो दो आपने अपने हिसाब से रखना है, या सिंगल सिंगल आप रख रहे हो। थिनिंग तब भी ज़रूरी है, क्यों? क्योंकि हमने नेक्स्ट ईयर क्रॉप को भी देखना है, ये नहीं कि इस पर हमारी कम है, अब क्या थिनिंग करनी है। अगर कम है तब भी आपने क्या है, थिनिंग ज़रूर करनी है, ठीक है। सिंगल सिंगल आपने क्या करना है या सिंगल सिंगल दो दो अपने अकॉर्डिंग आपने जैसे मैंने बताया था उस हिसाब से आपने थिनिंग करनी है। मैंने लास्ट वीडियो में वो एक्सप्लेन किया हुआ है। तो अगर आप यहाँ से देखते आ रहे होगे तो यहाँ से ठीक फ्रूट सेटिंग चली थी, ठीक है। लेकिन अब यहाँ पर आप देखोगे अभी यहाँ petal फॉल हुआ है, ठीक है, सेकंड का और थर्ड का यहाँ ये सिचुएशन है, ठीक है। हर ब्रांच में डिफरेंट होता है, ऐसा नहीं है कि पूरा प्लांट आपका एक उससे चलता है, ठीक है। अगर इधर आप देखोगे तो इधर सेटिंग भी चली है, ठीक है। और यहाँ पर आप देखोगे तो पिंक बर्ड है, और ऐसा नहीं कि एक ही दो पिंक बर्ड है, इसमें काफ़ी बहुत सारे आपको अभी पिंक स्टेज आपको मिलती रहेगी। इधर देखिए ये पिंक स्टेज है, यहाँ पे आपका देखो पिंक स्टेज है, यहाँ ओपन हो रहा है। तो क्लाइमेट की वजह से थोड़ा सा है, हाँ थोड़ा सा हमने जितना भी हम इसको खोल पाए तो काफ़ी स्लो था, जितना भी हम खोल पाए थे उसके लिए हमने पीजीआर की थोड़ी स्पेल स्टेज में थोड़ी थोड़ी एप्लीकेशन करी थी। अगर आप यहाँ देखोगे तो रेड क्लस्टर स्टेज भी चली हुई है, ठीक है। अब ये कब खुलेगी राम जाने। तो तीनों चीज़ें इकट्ठी चली है, सेटिंग चली है, साथ में आपका ब्लूम चला हुआ है, साथ में पिंक स्टेज चली है साथ में, तो सब कुछ आपका वैसे ही चला है, इकट्ठा इकट्ठा चला हुआ है। आपका एक जगह सेटिंग हो गई है, वो तो चलो दिखने दाने थोड़ा कम भी हो गए। अब जैसे जैसे आपकी लीफे लीव्स पर आपकी बनती जाएगी, और लीफ ज़रूर आपने चेक करनी है, लीव्स पर आपने चेक करते रहना है, ठीक है। अभी जो petal फॉल पे अभी मैं चलो वो बता ही देता हूँ कि जैसे आपका कंप्लीट petal फॉल आपका हो जाता है तो सबसे पहले आपने जो टारगेट आपने करना है petal फॉल पे, ठीक है। petal फॉल पे आप पहला जो फर्स्ट टारगेट आप करोगे वो क्या करोगे, लोअर एलिवेशन में अगर आपको सुंडली सुंडली ज़्यादा दिक्कत है ना, जो आपका ग्लू आता है, ठीक है, और वो क्या होता है बाद में आपको डायरेक्टली छेद कर देता है, आप लेट हो जाते हो। तो अभी फ़िलहाल आपने एक फंगीसाइड पे टारगेट करना है, कोई भी सिस्टमेटिक फंगीसाइड, ठीक है, जिसमें कि आप माइक्रोबुटालिन कर सकते हो। बाकी अभी कैल्शियम वगैरह भी आपने नहीं करना है, वो न्यूट्रिशन आपने नेक्स्ट उसमें देना है, ठीक है, क्योंकि ज़्यादा मिक्सिंग मेरे हिसाब से अच्छी वो नहीं है अभी, ठीक है। करते तो है, मिक्सिंग हो जाती है, लेकिन अभी आपने नहीं करनी है। उसका रीज़न यही है कि थोड़ा सा वेदर आपको पता ही है, कंडीशन उतनी अच्छी नहीं रहती है, तो अभी ये मिक्सिंग आपने कम से कम करनी है। अभी फ़िलहाल आपने जो petal फॉल पे टारगेट आपने करना है, जिसको सुनने की दिक्कत है, क्योंकि इंसेक्टिसाइड पूरी साल आपको पता ही है, हम भी एक ही बार करते हैं अभी, इसके बाद कोई भी इंसेक्टिसाइड पूरी साल नहीं होती है। मैं खुद petal फॉल पे ही फर्स्ट और लास्ट मेरी इंसेक्टिसाइड की स्प्रे होती है, इसके बाद कोई भी जो है वो स्प्रे इंसेक्टिसाइड की नहीं होती है, ठीक है। तो आपने क्या करना है कि एक तो एक इंसेक्टिसाइड वाला ये वाला आपने कॉन्सेप्ट आपने क्या करना है, कोई भी हल्की इंसेक्टिसाइड लाइक आपकी मेलाथियोन आती है, ठीक है, अलिका आती है, तो उन दो में से आपने कर लेना है वो पर एम एल सॉरी पर ये पर लीटर पर एम एल चलता है उसमें, एक एम एल पर लीटर, ठीक है। तो वो आपने ध्यान रखना है, एक एम एल पर लीटर के हिसाब से आपने वो कर लेनी है। तो ये तो आपकी आपकी होगी, ठीक है, वो आपकी मैलाथियन होगा या अलिका होगी तो वो एक इंसेक्टिसाइड होगी और साथ में एक फंगिसाइड या माइक्रोबुटालिन आप कर रहे हो, क्योंकि मेन टारगेट अभी क्या होता है, वो होता है लीव्स में पाउडर मीडियो ठीक है। दूसरी मैं एक और कवर करूँगा बात अभी लीव्स की तो अभी मेन टारगेट है आपका पाउडर मीडियो ठीक है। पाउडर मीडियो को आपने टारगेट लेना है, मेन टारगेट है वो आपका, ठीक है, उसको आपने टारगेट मेन वही करना है। तो उसके लिए आपने क्या करना है, एक अच्छी फंगिसाइड माइक्रोबोटालिन करिए, या फिर आपने क्या करना है, कंटाफ करना है। लेकिन कंटाफ में आपने थोड़ा ध्यान ये देना है कि उसमें मिक्सिंग नहीं होती है, हर चीज़ मिक्सिंग नहीं होगी, ये आपने ध्यान रखना है। जितनी भी आपकी जोल वाले जितने भी आपके ये सॉल्ट चलते हैं, जोल वाले जो भी आपके पास हो गए प्रोडक्ट, तो इसमें आप ज़्यादा मिक्सिंग नहीं कर सकते, ये आपने थोड़ा आपने ध्यान देना है, ठीक है। तो कंटाफ वगैरह आप करोगे तो उसमें ज़्यादा मिक्सिंग नहीं होगी, क्योंकि वो ईसी फॉर्म होती है और ऐसी फॉर्म में आप फिर मिक्सिंग कर सकते हो, तो वो आपने थोड़ा सा क्या करना है, ध्यान आपने रखना है, ठीक है। तो कंटाफ वगैरह में मिक्सिंग वगैरह अभी फ़िलहाल छोड़ दीजिए, खाली अभी मैं आपको दे रहा हूँ एक अच्छा फंगिसाइड में माइक्रोबुटानिल, या आपके पास वो नहीं है अवेलेबल तो आप कंटाफ आप कर सकते हो, ठीक है। कंटाफ की शायद जो एप्लीकेशन है वो आपका टू फिफ्टी एम एल जो है वो पर ड्रम आपका पड़ेगा, टू फिफ्टी एम एल पड़ेगा, ठीक है। और जो आपके पास वो है, क्या कहते हैं, आपके पास इंसेक्टिसाइड है, वो आपने मेलाथियन या फिर अलिका में से कोई एक कर लेना है, हल्का फुल्का। तो एक इंसेक्टिसाइड हो गया, एक फंगिसाइड हो गया, वो आपने कर लेना है, ठीक है। फंगिसाइड में मैंने बता दिया है कंटाफ या फिर आप लो माइक्रोबुटानिल, या इंसेक्टिसाइड में आप अलिका कर लो, अलिका की जगह आप कर सकते हो मेलाथियन, ठीक है। तो ये दो चीज़ें आपने कर लेनी है, ठीक है। कंटाफ आपने कर लेना है, माइक्रोबुटालिन में से दो, दोनों में से करिए, पर अभी आप कंटाफ अगर अवेलेबल है तो आप कंटाफ कीजिए, ठीक है। नेक्स्ट आपने माइक्रोबुटालिन वगैरह आप फिर नेक्स्ट एप्लीकेशन में आप उसको कर सकते हो, ठीक है। तो ये तो हो गया आपका मेन मेन जो भी आपने करना है, जिसको मैं आपको टारगेट आपको बता रहा हूँ, ठीक है। अभी मेन चीज़ें आपने यही फोकस आपने करना है, ठीक है। तो ये तो की petal फॉल की स्प्रे। एक दूसरी बात करते हैं, एक आ रहा है आपको लीफ कर्ल की, ठीक है। वो हर जगह दिक्कत है, मुझे भी आ रही है कई जगह, कई प्लांट्स में है मेरे भी। तो लीफ कर्ल के लिए मैं आपको एक चीज़ बता देता हूँ कि लीफ कर्ल जो होता है उसके लिए आपने कुछ भी एक्स्ट्रा करने की ज़रूरत नहीं है। अभी आप petal फॉल की स्प्रे करोगे वही स्प्रे उसके लिए काउंट होगी, ठीक है। क्यों? क्योंकि उसका कोई भी परमानेंट इलाज नहीं है, वो हमारे एक वायरस है वो स्प्रेड होता रहता है, वो आप टूल्स वगैरह से ही स्प्रेड हो जाता है वो सब ज़्यादा। तो आपने उसके लिए तो ज़्यादा वो नहीं लेना है, ठीक है, कि आप उसके लिए अलग से कोई ट्रीटमेंट करने की सोचो, कुछ नहीं करना है। वो है दिक्कत है। ये देखिए आप पिंक बर्ड देखिए, अभी पिंक बर्ड हमारा बहुत स्लो मोशन में चला है और कुछ जो फ्रूट सेट है वो ऑलरेडी हमारा हो चुका है, ठीक है। फर्स्ट का सारा फ्रूट सेट हो चुका है, थर्ड का अभी स्टेज खुला नहीं है, लोअर एलिवेशन में ये सिचुएशन है, ठीक है। तो ये दिक्कत है, हर जगह है, हमें भी आ गई इस बार, ठीक है। अब इसके कई रीज़न हैं, अब उसके बारे में तो क्या एक्सप्लेन करें अभी। तो आपने एक ध्यान रखना है, उसके लिए आपने कोई एक्स्ट्रा वो स्प्रे नहीं करनी है। जब आपकी उस तरह का जो वायरस है वो एक्टिवेट आपके पास हो गया है तो उसके लिए आपने अलग से नहीं करना है, क्योंकि जैसे जैसे क्लाइमेट आपका टेम्परेचर आपका बढ़ेगा, ठीक है, क्लाइमेट में थोड़ा सा सुधार आएगा, उस हिसाब से क्या होता है कि वो ऑटोमेटिकली जो होता है वो रिकवरी पे जाएगा, रिकवर आपका होता रहेगा, ठीक है। तो ये <coughs> सॉरी तो ये आपने ध्यान रखना है। और कुछ प्लांट देखिए, इसमें पूरा कम्प्लीटली petal फॉल हो चुका है मेरे हिसाब से। तो आपको फ्रूट भी आपको इसमें दिख रहे होंगे। भले ही कम फ्रूट है, लेकिन फिर भी हमने इसकी थिनिंग तो प्रॉपरली हम करेंगे करेंगे। ये देखिए फ्रूटिंग आपको दिख रही होगी, अब लीफ में थोड़ा दिखना भी थोड़ा कम हो जाएगा, बट फ्रूट्स दिख रहे हैं, नो डाउट। ठीक है। तो बल्कि हमने तो ये भी ठंड से बचाने के लिए इसमें पीजीआर पे ही फिर फोकस हमें करना पड़ा था। ठंड से तो हम वहीं बच पाए हैं। और जहाँ ज़्यादा फ्रूटिंग है वो आपने ज़रूर से निकाल देना है, वो भले ही कम फ्रूटिंग है, ये नहीं सोचना कि इस बार कम फ्रूट है कि हम फ्रूट क्या निकालें, तो आपको निकालने पड़ेंगे। ठीक है, एक अच्छा साइज़ वगैरह के लिए क्वालिटी फ्रूट, क्योंकि इस बारी क्वालिटी पे ज़्यादा फोकस करना पड़ेगा आपको, साइज़ पे ज़्यादा फोकस करना पड़ेगा, क्योंकि आपको पता अगर किलो के हिसाब से ही हमारा सेब बिका, ठीक है, तो उस टाइम आपको वेट के लिए आपको क्वालिटी फ्रूट मीन्स साइज़ पे ज़्यादा आपको फोकस करना ही पड़ेगा। ठीक है, तो ये आपने थोड़ा ध्यान रखना है। तो बाकी आप ब्लूम देख ही रहे हो, बहुत ज़्यादा ब्लूम अभी बचा है। ठीक है, तो इसका सिचुएशन क्या रहती है ये भी आपको कुछ टाइम में पता लग ही जाएगा। और बहुत स्लो मोशन में इस बार, ठीक है, आप देख ही रहे होंगे कितना स्लो मोशन में भी ब्लूमिंग चली हुई है। तो ये है थोड़ा सा जो मैं मैंने मैं बता रहा था आपको। तो बाकी अच्छा एक चीज़ और आपने करनी है कि आजकल आपका घास जो है बिल्कुल साफ़ हो जाना चाहिए, ठीक है, ताकि आपको कोई भी किसी तरह की बीमारी वगैरह जो भी आपका कीड़ा वगैरह इंसेक्ट वगैरह आता है वो सारे एक्टिवेट ना हो। तो ये आपने थोड़ा ध्यान देना है, ठीक है। आप सेटिंग्स यहाँ भी देख रहे होंगे। बाकी सिंगल लीडर पे की बात कर रहे थे तो सिंगल लीडर पे भी ज़रूर एक वीडियो बनाएंगे जी, सिंगल लीडर पे भी किस तरह की इस बार भी सेटिंग हुई है उसमें, तो वो भी इसकी भी बनाएंगे एक बार, ठीक है। तो ये सिचुएशन है, बाकी देखते हैं क्या रहता है। इधर भी देखिए आप, इधर भी मतलब ये कि फर्स्ट का तो अच्छी सेटिंग हो गई थी हमारी, ठीक है। सेकंड में कंटिन्यूसली सेलिब्रेशन में जो बारिश आई थी उसने ज़्यादा हिट हमें करा था, ठीक है, तो सेकंड की मार तो हमें वहीं से स्टार्ट हो गई थी। बाकी ओवरऑल तो सेटिंग वगैरह अच्छी चली थी पहले भी। तो बाकी तो let's see क्या रहता है, अभी तो ब्लूमिंग भी काफ़ी है। और स्पिल डोज में पीजीआर एप्लीकेशन का यही है कि अब जैसे हम इसके बाद एक डोज और करेंगे, ठीक है, क्योंकि लॉन्ग और जो लॉन्गेशन की बात हो रही थी तो लोअर एलिवेशन में इतना ज़्यादा हेल्प आपका नहीं करेगा, ठीक है, कि आपकी बहुत ज़्यादा लॉन्गेशन में थोड़ी बहुत करेगा पर इतनी ज़्यादा हेल्प पीजीआर नहीं करता है। तो उसको तो आपने टारगेट मेरे हिसाब से लोअर में तो रखो ही मत, लेकिन अगर सोलह सौ से ऊपर आपकी हाइट है, ठीक है, छः हज़ार समथिंग प्लस हाइट है, तो वहाँ पे ज़रूर आपकी हेल्प भी करता है, ठीक है। तो आप फ्रूट भी आप देख रहे होंगे, सब नहीं है कि फ्रूट नहीं दिख रहे, फ्रूट भी दिख रहा है, ठीक है, बट वही बात है कि अभी स्लो इतना है कि बोल नहीं सकते आपको। फ्रूटिंग भी अंदर अंदर दिख जाएगी आपको, अगर अंदर आप लीव्स को नीचे करोगे तो फ्रूटिंग भी आपको दिख ही रही है, ठीक है।
तो ये है, ये चीज़ें थी थोड़ी बहुत जो मैं एक्सप्लेन आपके साथ कर रहा था। ठीक है, और कुछ का जो फ़र्स्ट का जो जल्दी ब्लूम आया हुआ तो फ्रूट भी काफ़ी आप कह सकते हो बड़ा हो चुका है। ठीक है तो अभी सीडलिंग है, इसमें सीडलिंग ब्लॉक ये सिर्फ़ सुपर चीफ यहाँ पे लगा है। लास्ट ईयर तो आपको पता है इसमें अच्छी क्रॉप थी तो इस बार तो उतनी मुझे लग नहीं रही है कि उतनी हो पाएगी। बाकी let's see अभी तो ब्लूम मेरे पास बहुत है तो इन ब्लूम में कितना रहता है, बाद में कितना अभी आप देखोगे तो ज़्यादा नहीं, साठ सत्तर ब्लूम तो एक प्लांट में अभी भी मेरे पास पेंडिंग पड़ा हुआ है। ठीक है, अगर यहाँ देखोगे आप तो मतलब ये कि लास्ट का जो फ़र्स्ट का ब्लूम भले ही वीक था, लेकिन जो सेकंड और जो लास्ट का ब्लूम है, वो काफ़ी अच्छा आपको ब्लूम देखने को मिलेगा। ठीक है तो वही एक होप है हमारे पास भी। ठीक है, सेब का तो कुछ नहीं है इसमें, कोई भी डॉक्टर कोई भी वो ऐसा है नहीं। ठीक है, इसमें डॉक्टरी भी आपकी कई बार काम नहीं आती है। क्लाइमेट ने अगर साथ नहीं दिया, क्योंकि इस एलिवेशन में दिक्कत आती है। और जहाँ तक तो आपके सॉइल की बात है, अगर आप चिकनी मिट्टी देखोगे ना यहाँ की तो यहाँ की जो रेड सॉइल है, इसमें ज़्यादा प्रॉब्लम आ जाती है कई बार। ठीक है तो उससे थोड़ा सा आपको तो अपना प्रैक्टिस देनी पड़ेगी। ठीक है, ये देखिए अभी स्टेजेस आप देख सकते हो अभी कितना चला है, कई जगह अच्छा वो हो चुका हमने, बल्कि थिनिंग भी यहाँ से हमने कर चुके हैं। ये देखिए अभी फ्लावर अच्छा है, बहुत है फ्लावर। ठीक है, सौ सौ भी है कहीं में तो फ्लावर पूरा ही है, कंप्लीट ही है। काफ़ी लेट जो ब्लूम हुआ हुआ है। और लेकिन ये कि लास्ट का फूल काफ़ी अच्छा है, वो अगर आप देखोगे तो ये फूल अच्छा है। ठीक है तो इसका फूल अच्छा है, लास्ट का तो फूल भी अच्छा आ रहा है, कई जगह दिखना स्टार्ट हो गई है सेटिंग भी इसमें। तो देखते हैं क्या रहता है, कितनी हो पाती है बात की। कई जगह तो फ़र्स्ट का तो अच्छा है, जहाँ भी ब्लूम आया है उसका तो अच्छा रिस्पॉन्स भी अच्छा ही मिला है। अगर यहाँ भी आप देखोगे तो इसमें भी ढेर सारा ब्लूम है, कुछ अभी ओपन हुआ हुआ है, बल्कि ये ओपन हुए हुए आगे वाले। ये आप देखिए, ये सारी सेटिंग है। कई जगह अच्छी सेटिंग हुई है, जिसमें थोड़ा सा हमारा कह सकते हैं आपकी फ़र्स्ट जल्दी ब्लूम आ गया था और थोड़ा सा कुछ बारिश के आसपास आया, वो भी अच्छा रहा। कई जगह तो पाँच के पाँच भी टिके तो उसमें तो आपने निकालने ही है। ठीक है, इतने तो हमने रखने नहीं है। चलिए देखिए क्या रहता है, अभी दूसरे ब्लॉक में भी एक वीडियो बनाएँगे वहाँ पे भी, क्योंकि वहाँ भी अभी सिचुएशन यही है। कोई ऐसा नहीं है कि बहुत आगे निकल गया सिचुएशन। तो कई जगह फ्रूट सेट है, कई जगह आप देखोगे यहाँ मैक्सिमम इसी प्लांट में अगर देखोगे नज़दीक से तो पिंक बर्ड स्टार्ट हुआ हुआ है यहाँ पे। यहाँ पे अभी पिंक स्टेज चली हुई है, कुछ ब्लूम दो चार फ्रूट सेट हुआ हुआ है। तो अंदर आप देखोगे तो इसमें फ्रूट सेटिंग भी आपको दिख जाएगी। ठीक है, अगर देखोगे तो यहाँ पे फ्रूट सेट भी हुआ हुआ है और बाकी साथ में पिंक स्टेज चली हुई है।
हाँ इस बार गाला में सबके ही जहाँ तक मुझे सुनने में आया, गाला में अच्छी सेटिंग हुई है। बल्कि आप यहाँ पर अगर ये वाला गाला देखोगे तो इसमें इतनी ज़्यादा सेटिंग हुई है, थिनिंग भी हमने मैक्सिमम कर लिया है इसका। तो गाला में ये वाला जो है वो है आपका गाला वॉल, इसका भी दिखाऊँगा मैं आपको इस एलिवेशन में कैसा परफॉर्म करता है। थोड़ा सा लेट करता है, कलर में थोड़ा लेट है, बट इसमें साइज़ कलर अच्छा आता है, ठीक है। तो ये गाला वॉल है, इसमें भी अच्छी क्रॉप है ऊपर तक। बाकी देखते हैं क्या रहता है, रिस्पॉन्स कैसा रहता है। सेटिंग्स भी चली है, कई जगह अच्छी दिख रही है। चलिए petal फॉल की स्प्रे अभी फ़िलहाल आपने बहुत ज़्यादा कॉम्बी नहीं करना है। अभी आप अगर पियर की भी बात करोगे तो पियर में भी आपकी सेम एप्लीकेशन आपने वो कर लेनी है, ठीक है। मिक्सिंग पियर में भूल जाना है। और आप पियर की इस बार बहुत अच्छी, जहाँ तक मुझे लग रहा है कि अच्छी क्रॉप रहने वाली है, जिसने लास्ट ईयर थिनिंग अच्छी करी थी वो तो अच्छी रहेगी, क्योंकि मेरी तो लास्ट ईयर प्रॉपरली थिनिंग हुई थी तो क्रॉप भी अच्छी है पियर में। ये अब देखिए स्टेजेस अभी अच्छा ब्लूम है कई जगह, इसकी तो चांसेस ज़्यादा है क्योंकि इसमें सेटिंग भी दिख ही रही है। चलिए देखिए क्या बनता है आगे, ठीक है। तो हर जगह ऐसा ही है, कोई ऐसा नहीं है कि बहुत ज़्यादा आगे निकल गया है कई जगह। बाकी तो पियर का देखना है, पियर में आपने बस वही कर लेनी है, सेम एप्लीकेशन होगी अभी, खाली एक फंगिसाइड आपने ऐड करनी है पियर में, और साथ में आपने पियर में नाइट्रोजन वगैरह जो दोगे वो भी नेक्स्ट उसमें ही करोगे आप, ठीक है। तो फ़िलहाल तो एक फंगिसाइड और एक आपने कोशिश करना है, एक आपका जो भी है लिक्विड फॉर्म में अगर कर रहे हो तो बेटर है पियर के लिए, ठीक है। एक आपने इंसेक्टिसाइड पियर में हल्की सी डाल देनी है, ठीक है। कि अगर इसी प्लांट में आपको मैं दिखाऊँ ना, स्टेजेस देखिए कैसी, ये देखिए स्टेज, ये देखिए स्टेज, ये ये उधर ब्लूम आया हुआ है, यहाँ पे भी फुल ब्लूम आया हुआ है। और साथ में सेटिंग दिखाऊंगा तो यहाँ देखिए ये सेटिंग दिख रही है, नीचे भी सेटिंग है, यहाँ भी सेटिंग दिख रही है, ये ब्लूमिंग चली है, यहाँ पिंस पे सेटिंग दिख रही है, यहाँ पे सेटिंग दिख रही है, बाकी अभी यहाँ पे सेटिंग दिख रही है साथ में, ठीक है। बाकी इधर सेटिंग है और इधर पिंक ब्लूम, पिंक ब्लूम और इधर टाइट क्लस्टर, ये सिचुएशन है, ठीक है। इधर सेटिंग दिख रही है। अब जो तो टाइट क्लस्टर स्टेज है उसकी तो कोई वो नहीं है कि आपका वो खुल भी पाएगा कि नहीं खुलेगा, उसका तो कुछ नहीं कह सकते। तो हर जगह है, हर प्लांट में ऐसी सिचुएशन है। कई जगह फ्रूट इतना अच्छा सेट भी हुआ है कि बहुत ज़्यादा बड़ा भी बन चुका है फ्रूट, ठीक है। और कई जगह ये देखिए आप इसके बीच में भी अगर देखोगे तो फ्रूट सेट होना स्टार्ट हो गया है। बाकी ब्लूमिंग देखोगे तो ब्लूमिंग तो अभी पूरे में चली है। ये देखिए ब्लूमिंग इधर, ये इधर फ्रूट सेट हुआ हुआ है, ठीक है। तो लीफ में तो देख भी नहीं पाते हो, ठीक है। तो ये है सब, बाकी देखते हैं क्या रहता है, कि सिचुएशन पे डिपेंड है। बाकी आपने बिल्कुल तौलिया बिल्कुल नीचे घास घूस साफ कर देना है, ठीक है, ताकि आपका आगे दिक्कत ना आए।
देखिए, बीज भी काम कर रही है उतना, पर वही है कि हमारे भी पॉलिनेशन थोड़े आगे पीछे हो गए हैं पॉलिनेटर्स जो भी हमारी पॉलिनाइजिंग वेराइटीज़ है, उस वजह से भी दिक्कत तो आनी थी, वो थोड़ी बहुत वो भी इफ़ेक्ट हुआ है इस बार। पर यह है कि थोड़ा बहुत जितना भी फ्रूट सेट होगा, उसको भी हमने क्वालिटी पे जाना है उसके भी। चलिए, है फ्रूट, ऐसा नहीं है कि फ्रूट कई जगह अच्छा भी सेट हुआ हुआ है। चलिए let's see बाकी मैंने आपको बता दी एप्लीकेशन पेयर की, ठीक सॉरी पेटल फॉल की। बाकी नेक्स्ट टॉपिक बाद में करेंगे। चलिए thank you so much.